प्लान की बात करें 45 x 45 मतलब 45 x 45 में प्यारा सा मकान मिलेगा इस मकान में आपको 4 बिटूम मिलेगा कीचन, स्टूर रूम, 2 सेटे, चवास रूम, कॉमन बाथ रूम, सीगडी, हॉल, बरामदा, पूर्च, बहुत अच्छे तरीके से प्लान को बनाया गया है तो जादा देरी नहीं करेंगे और आपको एक-एक डिटेल बताएंगे, चलिए विडियो सुरू करते हैं दोस्तों, नक्सा बनाओना होना है ताप हमसे कॉन्टेक करके नक्सा बनाओ सकते हैं, फिलाहल के लिए कॉलम आपको दिखा देते हैं, जो भी मैंने आपके कॉलम दिया है, तस पूरा जोनी में, देख लिए सारे आपके कॉलम हो जाएंगे, इस कॉलम में आपको चार शरीए 12 मम में आपको यूज करना है, खूंट् को प्लिस लाइक ऀसे बनाने हमें बहुत सारी लगती है तो हमें लाइक करके हमें rekonna chaîne इस तरीचेशा MARK तोटल हो जाएंग दोस्तों अब बाहर के दिवाल है उसको मैंने 10 इंची के रखा है तो उसको कम करने के लिए यहां पे 10 इंची के दिवाल बाहर की साइड रखी जाते हैं तो फिलाल यह देख लिए इस तरीके से बाहर की दिवाल दस इंची यहां पे हो जाएगी दोस्तों और अगर आपका प्लॉट तीनों साइट से क्लोज है मतलब दूसरे की जमीन से तो आप देख लिए इस तरीके से पूरा मकान की हाइट अगरे हैं पर कंप्लीट हो जाएगी अब चलिए इसका प्लिंट लेबल मतलब कुरसी लेबल है इसको भी थोड़ा यहां पर डिवाइट कर देते हैं ताकि आपको चीजें थोड़ा सा क्लियर हो जाएं यह आपका लेबल हो जाएगा इसका है तोड़ा सा में टेक्षर यहां पर चेंज कर देता हूं ताकि चीजें आपको सवह में आती रहें कहां यह आपको यहां तक प्लिंट के लेबल मतलब कुरसी के जो लेबल है यहां तक आपको रहेगा दोस्तों तो इस तरीके साब देख लोगे तो यह आपको प्लिंट का प्लिंट का टीक्षर हो जाएगा चलिया अब और दिवाइड हों मकान में इंटरी करने कलिए इस तरीके से एंड़ियां यहां तरीके एस तरीके साब सीधी को यूज करके मतार में इंट्री कर जाएंगे तो यहां प्रोटिको कर जाए इसका सािज बगर अभी मैं आपको आगे बता हूंगा इस जगह पर रहे गापका में इस प्रेटिकुलर एरिया पे तो यहां-प्रहेगा फिर आप आगे बढ़ते हैं तो य तो आप देख सकते हैं इस तरीके से दरwoatra पीए आपकी ओपनिंग इस तरीके से यहां पर रहेगी दोनों साइड में आपके रूम रहेंगे तो पहला ओपवर आपको यहां पर रहेगा इस जगां पर आपको दो लिफिट और राइट ने रहेंगे फिर आप आगे बढ़ते हैं हाँ इस रूम से आपको अटेच वास रूम भी दिया गया है दोस्तों ठीक है ति यह आपका एरिया हो जाएगा यहाँ पर इस रूम से ठीक है आप यहाँ पर जाएंगे स्टोर रूम में क्या इसको इसको पीर आप इससे ही आपका इह अटेश वासरूम रहे सीह सेव साटेश वाले रूम में भी आपका सेम तुकेशन रखा गया है दोस कर थे हमिए है तो इसका इस्टोर आपका बाहर जो है बाहर से रहेगा बाहर से मतलब कोई भी बाहर को सबान और रखना है तो इसमें आप इस्टोर गूम बना सकते हैं तो मतलब 45 पर 45 बहुत अच्छे तरीके से प्लान को इंजिक्यूट किया गया दोस्तों ठीक है फिर आपका आगे आपके इस तरीके से लग जाएगे फिर आप आगे इधर देखते हैं तो यहाँ पर आपको एक स्टोर मिलता है यह किचन का स्टोर है ठीक है यह आपका किचन का स्टोर रहेगा दर्वाजा हम बाहर की तरह कोपन करेंगे ठीक है यह आपका किचन का स्टोर हो जाएगा और पीछे निकलने के लिए पीछे निकलने के लिए उस जगहना के लिए जेखा है और यहीं पे यह common toilet bathroom दिये गया ताकि कोई भी अंदर का जिसको यूज करना बाहर का तो किसी कमरे में न जाना पड़े और एक bedroom आपको इस साइड भी आपको मिलेगा तो यह इस तरीके से पूरा आपको यह प्लान आपको मिलेगा और मकान बनने बाद आपको यह पूरा इस तरीके से दिखेग पूर्टिको इरिया इसके बाद यह आपका living hall lip right में रूम और इसके बाद दरावाजी के ओपनीग आगे बढ़ेंगे lobby अरिया living hall एरिया ठीक है इस रूम से आपका इस्टोर प्लस यह आपका toilet bathroom पिर आगे आपका living hall यह आपका एक स्टोर इस रूम से भी आपका टैच्वा फिर्टिपर इन्ची है और यह पूर्न है चलिएक साइज के तरह मर आपको एक Cristian क्लीर कराते हैं कि किस तरीके से क्या चीज कैसे य मोंतलब मकांका मकान का फ्रuciones 45 एह इसके बाद देख लिए इसके बाद पौर है यह 15 फिट 2 इंची इंटू 10 फिट का आपका पोर्चेरी हो गया इसके बाद 13 फिट 6 इंची इंटू 12 फिट का आपको यह living hall एरिया 14 बाई 12 आपको यह room देख सकते हैं यह आपका 14 बाई 12 का यह वाला room आपको 18 फिट 6 इंची इंटू 13 फिट 6 इंची आपका यह lobby एरिया living hall एरिया आपको मिलेगा यह आपका जो इस room से attached एरिया है 10 फिट 10 फिट 8 इंच इंटू 8 फिट 8 इंच का आपका रहेगा उसको बाद 6 फिट इं तेट 10 फिट 1 इंच का यह toilet बाद रहेगा सीड़ी आपका इस तरीके से जो सीड़ी का इरिया है देख लीजे इस तरीके से 8 फिट में आपका सीड़ी का इरिया आपको मिलाएगा इसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा फिट इन्टू साघ्य चौधाफिक आपको इसके बाद यह वाला हिस्सा आपका साघ्य साथ वाई चारक आपको रहेगा और चारiba फिट दो इंच का आपको इन्ट कप की पीछे जाने कि लिए इसके बाद यहस्सा दस फिट एक इंच का यहाँ पे इन्टू दस फिट एक इंच का आपको यह स्टोर एरिया आपको तो मतलब यह Children Room यह स्टोर रूम बोल सकते हैं और यह Attached वास रूम यहाँ वाला इस तरीके से पूरा आपको इस प्लान मिलेगा स्क्रीन सॉट लेना है तो आप इसका स्क्रीन सॉट यहां पर ले सकते हैं सेंगल पे यह छोटा सा वीडियो छोटा सा प्लावन छोटा सा डिजाइन आपको कैसा लगा कामेंट जरूर करें नक्सा बनाओना तो आप हमसे कॉन्टेक करके नक्सा बनाओ सकते हैं मिलते हैं दूसरे वीडियो ल accused में त